पूवी स्टार्ड हो थी और हमें पता चलता है कि एक मास मर्डरर अपनी जेल से भाग चुका है बाद में रेडियो में भी यही नियूज आ रही थी इस मर्डरर ने पास्ट लोग का एक साथ मर्डर किया था इसके बाद हमारी में character है उसका नाम है द्रीष इसे हम देख सकते है उसके parents उसे घर में रहने के लिए सब कुछ instruction दे रहे थे क्योंकि उसके father का कुछ काम था इसलिए वो country से बाहर जा रहे थे उसकी मदर उसे सब कुछ समझा देती है और कुछ भी उल्टा सिदा करने के लिए मना करती है इनकी नेवर भी है जिनका नाम है content इसकी मदर कहती है कि अगर तुम्हें किसी भी चीज़ के जरुवत पड़े तो Mr. content है यहाँ और वो भी तृषपन नज़र रखेंगे इनके स्कूल में एक नई लड़की आई है जिसका नाम है Valerie इसके बारे में बात कर रहे थे स्कूल की rooftop पर एक beautiful से लड़की काम कर रही थे उसके पास इनमें से जेव गया और उसे हो फ्लर्ट करता है पूशता है का कभी तुमने अपनी एस ये छोटे लड़की को डेट करने का सोचा है और इस पर हस देती है और अपने गाड़ी में बेट जाती है ये दोनों जब आगी जाते है तो हम देखते है यो लड़की अपनी कार में स्ट्रगल कर रही थे रिलिंग मशीन से उसका कार में ही मर्डर कर दिया गया जेफ और निल सब लड़कियों का बास्केट बॉल दिखने के लिए आये हुए थे इसमें जो नई लड़की है जिसका नाम है वैलरी ये अच्छे से बास्केट बॉल खेल सकती है शावर में त्रिश अपने फ्रेंड्स के साथ दिये तो उन्हें कहती है कि आज मेरे बैंस घर पर नहीं है हम सब फ्रेंड्स मिलकर पारिटी कर सकते हैं उन्हें ही चाहती कि इस पारिटी में कोई भी बॉईज आये जैसे बच्पने वो स्लीपोर करते थे उसे टाइप से आज भी वो मजे करना चाहती है स्कूल की न्यू गल वैलरी ये तेश के घर के सामने ही रहती है तो वो अपनी फ्रेंड्स से बुशती है कि हम उसे भी इन्वाइट कर सकते हैं उसे उसकी फ्रेंड डायन इसके लिए मना करती है क्योंकि वो वैलरी को पसंद नहीं करती वैलरी बास्केट बॉल में अच्छी है तो यही रीजन था उसे पसंद ना करने का त्रीश बुशती है कि उसे प्रॉलम क्या है उसकी फ्रेंड्स कहती है कि वैलरी का सब कुछ बहुत ही परफेक्ट होता है जो उन्हें अच्छा नहीं लगता वो इन सब से ज़्यादा घुल मिलती भी नहीं रिजन कोई भी हो पर फिर भी त्रीश वैलरी को बुलाना चाहती थी वैलरी ने इनकी सब बादे सुन ली उसे बुरा लगा और वहाँ से गुस्से में चली जाती है बास्केट बॉल हॉल के बाहर ही अभी अभी हमने मर्डर होता देखा है यहीं मर्डरर और इसे हम स्लैशर भी बुला सकते हैं सब लड़किया अपनी प्रैक्टिस खतम होकर बाहर आई इसमें से एक लड़की जिसका नाम दर डाया यह कुछ भूल चुकी थी पूरा हॉल खाली था तो अकेली अंदर जाती है कोश ने देखा उसे बॉन करती है कि जल्दी से अपनी चीज लेकर बाहर आजाना वरना सब कुछ लॉक कर दिया जाएगा लिन्डा ने उसे जो चाहिए था वो लॉकर से निकाल लिया पर जब वो वापस आई तो अलेटी सब कुछ लॉक हो चुका था अचनक से पीछी जे स्लैशर एक डिलिंग मशीन से उस पर हमला कर देता है वो साउधान हो गई थे तो सिर्फ उसके हाथ पर चोट आती है वो जल्दी से वहाँ से शावर की तरफ भाग जाती है एक कॉर्नर की नीचे वो छुप गई इस लैशर हर जगा पर उसे ढूंटा है कई भी ढूंट नी पा रहा था इंडा की चोट की वज़े से उसका ब्लड बहरा था यह ब्लड डोर से होते हुए लीक हो गया इस लैशर ने देख लिया डोर ओपन करकर उसने उसका मर्डर कर दिया त्रीश की फ्रेंड डायन जब अपनी घर जा रही थी तो उसका कोई पीछा कर रहा था डायन ने रियलाइस किया और उसको पटक दिया बात में वो रियलाइस करती है कि उसका बॉइफ्रेंड ही है वो यह जारा हर्ट हो गया था डायन वान करती है कि बात में फिर से इसा मत करना उसका बाफ्रेंड उसके साथ आज रात हैंग आउट करना चाहता था पर डायन कहती है कि आज मेरे फ्रेंड त्रिश केहा स्लिप ओर है तो वही वजाएगी वो कहता है क्या तुम कुछ बहाना नहीं बना सकती है डायन कहती है मैं कुछ न कुछ तो ट्राय करूंगी अब रात हो चुकी थी त्रिश अकिली थी तो अचानक से उसे घर में कुछ आवाज आया बहुत ही डर जाती है जल्दी से अपना डोर उपन करने की कोशिश करती है पर उसके पीछे उसके नेबर कंटेंट थे वो और भी सबराइस्ट हो गए कंटेंट कहते हैं तुमारा डोर ओपन था तुमें सिर्फ देखने के लिए आया हुआ था त्रिश को डरा हुआ देखकर वो भी डर चुके थे वो गया थी कि मैं अकिली थी इस वज़े से और भी जादा डर रही हो उसे इस तरह से रियाक नहीं करना चाहिए था मिस्टर कंटेंट कहते हैं कि जब तक तुमारी फ्रेंड्स आ नहीं जाती तब तक मैं तुमें कमपनी देता हूँ नहीं कि तुमें डर नहीं लगेगा नेकसिन में हम फिर से जेफ और नील को देखते हैं उन्हें तृष के याँ कि सिलिवोर के बारे में पता था कि डिसाइड करते हैं कि राप में उनके पास जाएंगे और उन्हें डरा देंगे थोड़ी देर में तृष के याँ उसके फ्रेंड्स आई के लिए क्योंकि उनके पैरंस कही बाहर गय हुए है वैलरी की सिस्टर वैलरी से पूछती है कि आगे के घर में तो पार्टी चल रही है क्या तुम इन्वाइटर नहीं थी वैलरी ने का मुझे इन्वाइट क्या गया था पर मैं ही नहीं गई प्रिश अपने फ्रेंज से बात कर रही थी तब एक कुछ फुटने का आवाज आया वो जब किचिन में आई तो हीटिंग के लिए उसने एक पॉट रख दिया था उसके उस पर ध्यान नहीं था तो फुट चुगा था फिर से हम देखते हैं वैलरी और उसके सिस्टर जब हैंग आउट कर रहे थे तो अचानक से बाहर से कुछ आवाज आया उसकी टस्ट में नीचे गिरी हुई थी उसने आसपास देखा तो उसके गार्डन में जो जूला है को आटोमेटिक जूल रहा था निकसिन में हम देखते हैं कि जेफ और नील ये त्रीश के यहाँ पोच चुके थे ये सब गल्स अपने कपड़ वेगरा चेंज कर रही थी तो सब मजे ले रही थे त्रीश अपने फ्रेंज्स के लिए पीजा वेगरा मंगवाती है ये फायर प्लेश जलाने वाले थे तो यही लकडिया लेने के लिए डायन बाहर गई डायन को इनके गराज के पास फिर से मिस्टर कंटेंड मिलते है डायन ने लकडि उठाए तो उसमें स्नेल थी वो बहुत डर गई थी तो मिस्टर कंटेंड ने स्नेल को मार दिया वो गहते हैं कि यही स्नेल्स मेरे गार्डन को खराब करते हैं यह नहीं मारने का काम वो बाहर कर रहे थे यह सब गल्स अंदर अपना हरुस को पड़ रही थे तब यह अचानक से बाहर से कुछ आवाज आए त्रीश ये खिड़की में देखने के लिए गई तो उसकी डॉल को उल्टा सिधा करकर वह लटकाया गया था उस वर बलड भी था वो बहुत डर गई उसके फ्रेंड कहती है कि जिव और नील होंगे उन्हें पता था कि आज हमारी यहाँ पार्टी है त्रीश कोई भी चास नहीं लेना चाती थी डायन गराज में गई थी तो उसने लॉक नहीं किया था अंदर जाकर उसे ही से लॉक करकर आते है थोड़ी दर में डायन को उसका बॉइफ्रेंड का कॉल आया ये क्यूट सी बाते कर रहे थे तो उनकी फ्रेंच सब को सुनती है उन्होंने फोन पर हस दिया और डायन को ये पता चल गया अचानक से घर की लाइट चली गई त्रीश कहती कि हमें जाकर फ्यूज वॉक चेक करना पड़ेगा ये सब डरते होई स्विच तक बहुच आते है त्रीश नोटिस करती है यहाँ से तो बहुत सारे फ्यूज गायव है वह उन्हों टॉर्च जलाए तो एक आदमी का लेक देखा वो जल्दी से उसे नीचे गिरा देते है ये हमारे नील और जेफी थे वो सिर्फ उन्हें डराना चाहते थे इसके बाद ये सब अंदर चले गए वैलरी को फिर से लगा कि बाहर कोई ना कोई तो है वो देखने के लिए गई तो पीछे से उसके सिस्टर उसे डड़ा देती है आज राट डायन का बॉइफरेंड उसे मिलना चाहता था वो त्रीश के घर में आ गया डायन ने गराज का लॉक खोल कर उसे अनलॉक ही रहने दिया ये दोनों फिर गाड़ी में मेक आउट करने लग जाते है डायन के बॉइफरेंड को यही इंटिमेट होना था पर डायन इसके लिए मना करती है वो कहता है कि मेरे घर पर कोई भी नहीं है अगर तुम चाहो तो हम वहाँ जा सकते हैं डायन ने कहा कि मैं पर्मिशन लेकर आती हूँ उसने अंदर आकर त्रीश को पुरा लगा वो रखे दिया कि मैं तुम्हें कोई भी कंपलसरी कर नहीं सकते डायन जब फिर से उसके बॉइफ्रेंट की गाडी में आई तो बॉइफ्रेंट का सर धड़ से अलग हो चुका था डायन डरक कर कार का हॉन बजा दिये अपने फ्रेंज को बुला रही थी गर में उसकी फ्रेंज ट्रिंग बना रहे थे तो मिक्सर की आवास की वज़े से वो कुछ भी सुन निबाए स्लैशर वही था तो उसने डायन पर हमला कर दिया आगे वैलरी और उसके सिस्टर या हॉंकिंग सुनती है सिस्टर बूशती है वहाँ चल कह रहा होगा वैलरी कहती है ये सब लोग हमेशा पार्टी करते रहते नॉजेस से हमें वरी करने की कोई भी जरूरत नहीं है थोड़ी दिर में त्रीश और उसकी फ्रेंज का पीजा आया इनोंने जब दोर ओपन किया तो पीजा बॉई के दोनों आखों में ड्रिल किया गया था डारिकली उसकी बॉड़ी ही इन पर पड़ी ये सब बहुत ही डर चुके थे जल्दी से दरवाज़ाओ बन कर लेते ये जब सब हो रहा था त्रीश फोन बर अपने कोई से बात कर रही थी इन लड़कियों की चीखी कोई ने सुन ली त्रीश जल्दी से फोन रख कर पुलिस को कॉल करने की कुशिश कर दिया वो अपना एड्रेस बताने वाली थी तब इस लैशर ने उनकी घर की लाइन काट दी कोच वरीर थी तो उसने वैलरी को कॉल लगा वैलरी कहती है ये शायद वो पार्टी ही कर रहे है आपको कोई भी वरी करने की जरुवत नहीं है कोच कहती है पर फिर भी मुझे देख कर आना पड़ेगा और उसके फ्रेंस ने सब घर को लॉक कर लिया था अब आगे क्या किया जाए इसके वो प्लैनिंग कर रहे थे रिसाइड करते हैं पुरे घर के लाइट सो बन कर देंगे यानि कि स्लैशर कोज भी पता ना चले घर की टेलिफोन लाइन्स कट चुकी है और इन्हें किसी ना किसी से तो कॉन्टेक करना ही पड़ेगा जेफ ने कहा कि आगे ही वैलरी का घर है वहाँ जाकर हम हैल मांग सकते हैं इन्हेंने डिसाइड किया कि जल्दी से भाग कर हो जाने वाले हैं अगर एक साथ कए तो दोनों मारे जाएंगे तो इसलिए अलग-अलग रस्ते से हो जाएंगे उन्होंने अपने साथ नायूज ली सबको बचाने का यही तरीका था तो जान की बाजी लगाने के लिए यह दोनों रेडी थे जेफ बहार निकल कर जल्दी से गराज में गया वो आपर डायरेक्ली उसे डायन की बॉड़ी ही मिलती है उसके पीछे स्लैशर खड़ा था उसने उसके शोल्डर में ही ड्रिल कर दिया यह सब होते वक्त निल सक्सेस्फोली वैलरी के घर तक पहुँच गया था वो डोर पर नौक करता है पर वैलरी एक हॉरर मूवी देख रही थी इस मूवी का नॉइस सबसे ज़ादा था तो कुछ सुन नहीं पाई निल कंटिनूसली नौक करता रहता है वैलरी को थोड़ा सा आवाज सुनाए दिया तब तक निल के पास स्लैशर भोग चुका था वो जब तक दोर तक आई तब तक स्लैशर ने निल को मार दिया वैलरी ने कुछ भी नोटिस नहीं किया स्लैशर फिर निल की बोडी काड़ी के ट्रंक में डाल देता है यही पर मिस्टर कंटेंट की भी बोडी हम देख सकते है वो बाहरी थे तो स्लैशर ने पहले उने ही मारा था स्लैशर ने नोटिस किया यह जफ के बोडी यहां नहीं है वो अभी भी जिन्दा था और हेल्प के लिए डोर तक आया हुआ था वो डोर नौक करता है पर आवाज नहीं लगा बाता त्रिश और उसकी फेंस डर गई थी उन्हें लगा कि स्लैशर होगा वो दर्वाजा खोल नहीं पाए स्लैशर जेव को ढून कर पूरी तरीके से मार डालता है वैलरी की सिस्टर को कब से लग रहा था कि उसे त्रिश के यहाँ पार्टी में जाना चाहिए वो फाइनली घर से बाहर निकल के वैलरी ने देख लिया तो वो भी उसके पीछे भी जाती है त्रिश की यहाँ आकर वैलरी डोर नौक करती है उसने उन्हें आवाज लगए त्रिश और उसकी फ्रेंड को लगता है कि वैलरी अगर बाहर रही तो उसे भी स्लैशर मार डालेगा कोई भी डोर आंसर नहीं कर रहा था तो वैलरी पीछे से डोर से ट्राय करती है त्रिश की फ्रेंड ने डोर खोला पर वहाँ पर स्लैशर था उसका गला काट देता है त्रिश अपने फ्रेंड के साथ अपने रूम में जाकर छुप जाती है डोर पर उसने सब कुछ चीज़े लगा दी थी यानि कि कोई भी अंदर ना सके वैलरी फिर से आवाज लगाती है त्रिश की फ्रेंड कहती है कि वो बहुत ही डेंजर में है हमें उसे हल्प करनी चाहिए त्रिश कहती है लास्ट टाइम उसने आवाज लगा था तो वहाज से श्लैशर निकला शायद उसके साथ मिलकर काम कर रही है यही बात करते करते पीछे से खिड़की से श्लैशर अंदर आ गया ये दोनों सावदान होकर उस बाज सब कुछ चीज़े फिक ने लग जाती है त्रिश ने बेसबॉल बैट से उसके सर पर मारा डोर से सब कुछ चीज़े निकाल कर यहाँ से वो जाने वाली थी तब इस स्लैशर को होशा गया वो त्रिश के फ्रेंड को मार डालता है बहर वैलरी और उसकी सिस्टर है और त्रिश घर में अकेली त्रिश फिर क्लॉजेट में छुप जाती है स्लैशर त्रिश को हर जगा पर ढोडने की कुशिश करता है पर ढोडनी पाता वो त्रिश अपने क्लॉजेट में एक प्लास्टिक बैग में थी वो फिस सब बॉडिज को हैंडल करने लगता है वो उसकी सिस्टर के साथ अंदर आ गई उसने देखा कि घर में कोई भी नहीं है पार्टी छोड़ कर सब लोग कहीं चले जा चुके हैं वैलरी की सिस्टर कहती है कि इनके फिरिज में कुछ बीर स्विगरा होगी हमें लेकर जाते है वैलरी इसके लिए उसे मना करती है पर उसकी सिस्टर मानती नहीं फिर जब उसने ओपन किया तो उसमें डेड बॉडी थी ये दोनों बहुत ही जादा डर गई वैलरी ने अपनी सिस्टर को आगे भागने के लिए कहा तब यों स्लैशर को नोटिस कर लेती है उसके सामने भाग नहीं सकती थी तो नीचे जाकर बेस्मेंट में छुप गए स्लैशर ने एक बॉडी बेस्मेंट में छुपा दी वैलरी बहुत डर चुकी थी उसे सरवायू करने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा बेस्मेंट के सब टूल्स हो देखती है सब बॉडीस का ठिकाना लगाने के बाद स्लैशर घर में एक जगावर सो गया जैसे हमने देखा था त्रीश के कोश ने फोन पर कोज आवाजे सुन ली थी यही चेक करने के लिए उसके घर पर वो आई वो यहाँ पर स्लैशर को सोया हुआ देखती है उसके पास आई तो उस पर वो हमला कर देता है स्लैशर उसे मारनी वाला था पर वैलरी की सिस्टर ने उसके पेर पकड़ कर उसे नीजे गिरा दिया कोश भी उस वर बहुत सारे वार करती है त्रिश लॉजेट से बाहर आई एक नाईव से उसके बैक पर उसने वार कर दिया स्लैशर अभी भी जिन्दा था उसने कोश का पूरा पेटी स्लाइस कर दिया तेश गिर चुकी थी उसे भी मारने वाला था कहता है तुम सब लोग बहुत ही प्रिटी थे मुझे तो मैं मारना नहीं था वर मैं तुम से प्यार करता हूँ प्यार में कभी-कभी ये चीज़े करनी पड़ती है मुझे पता है कि तुम्हें भी यही चाहिए वो से मारने वाला था तब ये बेस्मेंट से वैलरी एक मिशीटे लेकर बाहर आई स्लैशर जल्दी से भाग कर बाहर आ गया वैलरी उस पर वार करकर उसका हाथी काट डालती है स्लैशर ने अपला बैलास खो दिया और वो पूल में गिर गया वैलरी की सिस्टर घर में चुपी हुई थे बाहर आकर उसे गले लगा लेती है स्लैशर अभी भी जिन्दा था वो पूल से बाहर आया और इन पर जबक पड़ा वैलरी ने रेजिस्ट किया भाग कर उस पर गेरनी वाला था तब वैलरी ने मीशेटी उठा कर उसके आरपार कर दी और फाइनली उसकी डेट हो गए ये पूरी तरीके से एक साइको स्लैशर था इससे लगता था कि जिन्मी लड़कियों को मार रहा है उनसे उप्यार करता है पर दुनिया से उन्हें छोड़ाने के लिए उन्हें मारना चाहिए इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है हम फिर से मिलेंगे और ये नेमों के साथ तो तक लिए थैंक्यू